नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, क्या हाल चाल गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। मेरा नाम है शिवम गुप्ता और आप देख रहे हो engineers adda. ये सेशन स्पेशली उन स्टूडेंट्स के लिए जिनका SSC JE 2022 के रिजल्ट में सिलेक्शन नहीं हुआ, फाइनल लिस्ट में नाम नहीं आ पाया। तो गाइज आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, इस सेशन को पूरा देखिएगा। आज मैं आप लोगों को डिटेल में बताने वाला हूं कि अगर आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है तो फिर आप आगे क्या-क्या कर सकते हैं। तो चलिए आइए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। मेरे दोस्त, हमेशा ये कहा जाता है कि जब भी कभी आप लोगों का सिलेक्शन नहीं हुआ या फिर जब भी कभी आप लोगों को ऐसा लग रहा है कि मेरा सिलेक्शन में लिस्ट में नाम नहीं आया और मैं आगे क्या करूंगा, मेरी पूरी मेहनत बर्बाद हो गई, अब मेरे पास आगे कोई ऑप्शन नहीं बचा है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि इस बार मैकेनिकल की वैकेंसीज बहुत ज़्यादा नहीं आई हुई थी। साथ में अगर देखा जाए तो बाकी डिपार्टमेंट्स में भी जो सिलेक्शन हुए हैं उनका जो रेशियो था वो ठीक था, लेकिन मैकेनिकल का रेशियो बिल्कुल ही ख़राब था। इवन इलेक्ट्रिकल में बहुत ज़्यादा वैकेंसीज ना होने के बाद भी उसमें जो सिलेक्शन हुआ 600 प्लस में था, 2200 के करीबन लगभग आप लोगों को सिविल में मिल गया, लेकिन मात्र 34 जो सिलेक्शंस हुए हैं वो हुए हैं मैकेनिकल में। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आप सभी लोगों को बता दूं कि पिक्चर अभी ख़त्म नहीं हुई है, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। तो चलो आओ शुरू करते हैं सेशन को। सबसे पहले हम लोग एक चीज़ ये समझते हैं कि अगर कभी भी हम तैयारी कर रहे हैं और तैयारी करते समय सिर्फ और सिर्फ एक ही एग्जामिनेशन के लिए हम लोग फोकस करते हैं और उसी एग्जामिनेशन से हम लोग सीखना चाहते हैं और उसी एग्जामिनेशन में हम सेलेक्ट होना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं आप गलत अप्रोच में जा रहे हो। जी हाँ, तैयारी एक एग्जामिनेशन के लिए ही की जाती है, फुल फ्लेज्ड तैयारी की जाती है, लेकिन जब भी कभी आप तैयारी करते हैं तो तैयारी करते समय आप लोगों को इस चीज़ का याद रखना पड़ेगा, ध्यान रखना पड़ेगा कि तैयारी के टाइम पर आप लोगों के पास सिर्फ एक एग्जाम नहीं है। एम आपका एक ही होता है, जैसे कि आप लोगों ने बना लिया SSC JE का, राइट, लेकिन उसके अलावा भी यहाँ पर बहुत सारे एग्जाम्स हैं जो आप लोगों के इसी लेवल पर हो रहे हैं। हो सकता है SSC JE में रिजल्ट नहीं आया, लेकिन SSC JE के अलावा भी बहुत सारे एग्जाम्स हैं जिसमें आप लोग तैयारी कर सकते हैं और फॉर्म भर सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट कहेंगे कि सर मुझे तो इसके बारे में पता ही नहीं है, तो चलो आओ बताते हैं आप लोगों को कि कितने एग्जाम्स हैं। गाइस सबसे पहले मैं आप लोगों को उन एग्जाम्स की लिस्ट दिखा रहा हूं जो अनाउंस होने वाले हैं। जस्ट लाइक RVNL JE हर साल होता है, इस बार भी आएगा। UP RVNL JE, UP polytechnic lecturer, LMRC Lucknow metro, RSMSSB JE जैसे कि राजस्थान JE बोलते हैं, और JKSSB JE exam जो अभी होने वाला था लेकिन नहीं हुआ, टू बी अनाउंस्ड कब होगा। तो आप लोगों के पास ये भी ऑप्शंस हैं जिसमें आप लोग जानते हैं कि एग्जाम में आप लोगों की सीट्स आएंगी, वैकेंसीज आएंगी और उसमें आप फॉर्म भर के सेलेक्ट हो सकते हो। राजस्थान का फॉर्म तो भर चुका, सॉरी जम्मू एंड कश्मीर का फॉर्म भर चुका है, लेकिन इसका एग्जाम नहीं हुआ। लेकिन एग्जाम में जितने भी लोगों ने फॉर्म भरा है उनके लिए एक ऑप्शन है कि जब भी कभी JKSSB आएगा तो आप लोग तैयारी करके उसमें आप अच्छे से एग्जाम दे सकते हैं। अलॉन्ग विद that आप लोगों को बता दूं कि अभी लाइनअप होने वाले एग्जाम कौन से हैं जो एक्चुअली में चल रहे हैं, और उसमें सबसे बड़ा अगर आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा तो SSC JE 2023 सिर्फ और सिर्फ चार महीने बाकी हैं, फोर मंथ्स आर लेफ्ट। अगर आप लोग देखें तो एग्जाम के चार महीने पहले आप लोगों को पता चल गया है कि आप एग्जामिनेशन से कितना दूर हैं। अगर आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, पांच नंबर, दस नंबर, बीस नंबर, तीस नंबर, इतनी की ही तो कमी थी। अगर कोई स्टूडेंट है वो बोलता है कि सर तीन सौ पचास नंबर चाहिए थे लेकिन मेरे तीन सौ बीस आ रहे हैं, तो मैं ये वाली बात बहुत अच्छे से और क्लियरली बता सकता हूं कि वो स्टूडेंट जो तीन सौ बीस नंबर लाया है वो तीन सौ पचास नंबर भी ला सकता है। कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हुई है आपकी आंसर राइटिंग में, कहीं ना कहीं ये प्रॉब्लम हुई है कि आप लोगों का अगर पंद्रह नंबर का भी क्वेश्चन था तो पंद्रह के पंद्रह नहीं मिले होंगे, क्योंकि अगर आप तीन सौ बीस नंबर ला रहे हो it means कि आपने पूरा पेपर किया होगा और बहुत बढ़िया तरीके से किया होगा। कहीं ना कहीं कुछ आंसर राइटिंग में प्रॉब्लम रही होगी, कहीं ना कहीं हो सकता है आप लोगों ने कोई कॉन्सेप्ट मिस कर दिया होगा, कुछ ना कुछ कमी तो रह गई होगी, वरना अगर चौंतीस का सिलेक्शन हुआ तो उन चौंतीस में आपका नाम हो सकता था। लेकिन चलो कोई बात नहीं, अगर नहीं हुआ तो आपके पास चार महीने और हैं, जो गलतियां पुरानी करी हैं उनको भी सुधार सकते हो और अपना जो अपना मोटिवेशन है, जो जुनून है, जिसकी वजह से आप लोग मेंस तक पहुंचे और इतनी सारी चीजें करी हैं, उसको और बेहतर कर सकते हो। अब सिर्फ ये मत सोचो कि मुझे सीपीडब्ल्यूडी चाहिए, अब ये सोचो कि मुझे ए I R one चाहिए। मैं बिल्कुल मेहनत करूंगा, बहुत तगड़ी तैयारी करूंगा, मेंस में नंबर कम हुए ना तो अभी से बिल्कुल डिसाइड कर लो कि आज के आज से बिल्कुल भले ही मुझे कुछ भी हो जाए, दो क्वेश्चन तो मैं डेली के लगाऊंगा मेंस के। दो क्वेश्चन की प्रैक्टिस इस तरीके से करो, डेली दो क्वेश्चन करो, हर महीने साठ क्वेश्चन कंप्लीट करते हुए चले जाओगे। और तुमको पता है कि SSC JE में सिर्फ और सिर्फ स्पीड और आपकी आंसर राइटिंग स्किल के ऊपर डिपेंड करता है। जो फाउंडेशन बैच है उसमें मैं ये भी सिखाता हूं कि किस तरीके से आंसर राइटिंग स्किल करते हैं, लेकिन यहां पर भी बता दूं कि अगर आप लोगों ने मेंस का एग्जाम दिया है it means कि आपको आंसर राइटिंग बनती है, उसको सुधारना है, उसको बेहतर करना है, एग्जामिनर, एग्जामिनर के माइंड के साथ खेलना है कि उसको पहले से एक इंप्रेशन दे दो कि ये स्टूडेंट है जिसको नॉलेज बहुत ज़्यादा है, कि अगर आप लोगों का लास्ट में कोई क्वेश्चन नहीं भी बन रहा है या फिर लास्ट का जो क्वेश्चन ऐसे बन रहे हैं दो चार क्वेश्चन जिसमें आपके पास डेटा कम है, तो आपने पहले इतना डेटा दिया हुआ है कि उसके हिसाब से एग्जामिनर सोचे कि आपको नॉलेज है, बस टाइम ना होने की वजह से आपने कम लिखा है और वो आपको फुल मार्क्स दे करके जाए। एग्जामिनर से जो मार्क्स लेना है वो भी एक कला है जो आपको सीखनी पड़ेगी और उसके लिए आपके पास चार महीने का प्री और साथ में अगर मैं बोलूँ तो दो तीन महीने तो आपको मेन्स के लिए मिलते हैं, तो सात महीने का टाइम है, बढ़िया तरीके से तैयारी कर सकते हो। प्री निकला है, मेंस में भी इस लेवल तक पहुंच गए हो, मतलब तैयारी अच्छी है। इस बार रुकना मत, इस बार थकना मत और इस बार सिर्फ अपनी गलतियों पे फोकस करना है कि मैंने ऐसी क्या गलतियां करी थी जिसकी वजह से मैं तीन सौ पचास के ऊपर नहीं जा पाया, तीन सौ बीस या फिर तीन सौ दस या तीन सौ पंद्रह पे ही रह गया। पहली चीज जो मैं SSC JE के लिए बोलता हूं। दूसरी चीज बार्क, बार्क का भी एग्जामिनेशन आप लोगों के लिए लाइनअप है। साथ में अगर मैं बताऊं तो जो आप लोगों का जे SSC JE आया हुआ है मेरे लाल, ये भी बहुत अच्छा है आप लोगों के लिए, खासकर मैकेनिकल वालों के लिए, और इससे भी ज्यादा अच्छा है इसरो एग्जामिनेशन। इसरो एग्जामिनेशन के बारे में बात करूं तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने एक सौ साठ प्लस वैकेंसीज दी हुई है मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए।
बहुत बड़ी वैकेंसी है। बस इसके साथ यही है कि ये कभी भी एग्जाम ले सकता है एक महीने दो महीने में। तो अगर आपकी मेंस तक की तैयारी हो चुकी है, इट मीन्स कि आपके पास कॉन्सेप्ट्स हैं, बस आप लोगों को अपने आप को पॉलिश करना है, तैयार रहो। dfccil ये भी आया हुआ है, मैकेनिकल की नहीं है कोई बात नहीं, लेकिन बाकी सारे एग्जामिनेशंस को अगर आप देखें तो आपको पता है कि एग्जाम्स भर भर के आ रहे हैं। और एक बहुत बड़ी वैकेंसी जिसके बारे में मैंने डिस्कशन नहीं करा है, ना ही मैंने यहां पर लिखा है टू बी अनाउंस्ड, और वो कौन सी है, that is RRB JE. RRB JE में तो भाई साहब ट्रक भर भर के लेकर के जाने वाले हैं इंजीनियर्स को, राइट। अब ये कब आने वाली है इसके बारे में ना मुझे पता है ना आपको पता है, और इसीलिए मैंने इसका जिक्र भी नहीं करा क्योंकि ये पता नहीं है कब आने वाली है। लेकिन बहुत ही ज़्यादा मतलब आ, संभावनाएं हैं कि 2023 में ज़रूर आएगी। 2024 में इलेक्शन से इलेक्शंस के पहले गवर्नमेंट को देना ही पड़ेगा, आपको वैकेंसीज देगी देगी, क्योंकि उन्हें फिर से मतलब अपने आप को सत्ता, सत्ता में लेकर के आना है, तो वो आएगी आएगी अगर पॉलिटिकल व्यू से देखा जाए। लेकिन इन सब के पीछे सिर्फ एक चीज़ है जो आप लोगों को डिपेंड करती है, वो है आपकी तैयारी। अगर कोई एक स्टूडेंट ऐसा है जिसने पंद्रह दिन भी वेस्ट कर दिए सिर्फ ये सोचने में कि मेरा कुछ नहीं हो सकता, मैंने इतनी मेहनत करी फिर भी तीन सौ बीस नंबर तीन सौ दस नंबर पे आकर के रह गया हूँ, या फिर वो ये सोच रहा है कि मेरे फैमिली वाले मुझे सपोर्ट नहीं कर रहे या फिर कुछ भी है, तो मेरे दोस्त मैं तुम्हें बोलना चाहूँगा कोई सपोर्ट करे ना करे, इस समय तुम्हें खुद को सपोर्ट करना है। अगर आज तुम ये वाला सेशन देख रहे हो, इट मीन्स कि तुम टूटे हुए नहीं हो, तुम हारे हुए नहीं हो। अगर हारे हुए होते तो कहीं कॉर्नर में बैठ करके रो रहे होते, लेकिन अगर तुम आज ये वाला सेशन देख रहे हो, इट मीन्स कि तुम्हारे अंदर वो जुनून अभी भी बाकी है। तुम उन सारी जिल्लतों से जो फेलियर की, जो लोगों के कहने की है, उन सारी चीज़ों से ऊपर उठ करके अगर ये सेशन देख रहे हो, इट मीन्स कि तुम्हारे अंदर अभी भी वो ताकत, वो जज्बा बाकी है जिससे तुम आगे आने वाले एग्जामिनेशन में बिल्कुल चीर सकते हो, फाड़ सकते हो, लिख के आ सकते हो इंजीनियर। सोचो थोड़ा क्या कमी रह गई, उस कमी को देखो, सुधार करो। और हमेशा याद रख लेना कि जब भी कभी हम लोग अपनी कमियों पे वर्क करना शुरू कर देते हैं तो वो कमियां खत्म होती हैं और वही हमारी खूबियों में बदल जाती हैं, और जब हमारी खूबियां बढ़ने लग जाती हैं सिलेक्शन के हम और करीब आ जाते हैं। तुम सोचो सिर्फ और सिर्फ तीस, बीस, पच्चीस नंबर करीब हो, मतलब इस लेवल की तैयारी हो चुकी है। हाँ, चलना वापस से शुरू से पड़ेगा, लेकिन तुम्हें पता है ना कि तीन सौ बीस नंबर तक कैसे लाया जाता है, तुम्हें पता है ना कि तीन सौ बीस नंबर तक, तीन सौ दस नंबर तक कैसे मेहनत की जाती है, वो सारी चीजें तुम्हें पता है। वो मेहनत तुम फिर से कर लोगे। अब तुम्हें मेहनत करनी है तीन सौ बीस नंबर से तीन सौ पचास नंबर, तीन सौ साठ नंबर तक कैसे पहुंचना है। उसके लिए एक एक नंबर के लिए तुम्हें मेहनत करनी पड़ेगी। एक एक नंबर पे तुम्हें अपने आप को जज करना पड़ेगा कि यार एक नंबर मेरा और कैसे बढ़ सकता है, किस तरीके से मैं और मेहनत कर सकता हूं। उसके लिए तुम्हारे मेंटर्स तुम्हारे साथ हैं, तुमने अपने मेंटर्स चूज करे होंगे, बट ऑब्वियसली तुमने चूज करे होंगे तभी तुम लोग ये सेशन देख पा रहे हो। और कहीं से भी तुम लोग तैयारी कर रहे हो, फर्क नहीं पड़ता, बस तुम्हारी तैयारी बेस्ट होनी चाहिए। तुम्हें अपने आप एक एक नंबर के लिए फाइट करनी है।
अगर आगे आने वाले सात आठ महीनों में तुम्हें एक घंटे कम सोना पड़े तो सो जाना, पूरी ज़िंदगी दो घंटे ज़्यादा सो लोगे तो कोई तकलीफ़ नहीं होगी। बस अभी अगर तुम्हें एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़े तो कर जाना, एक एक नंबर के लिए फाइट करनी है। अब उस एक एक नंबर के लिए तुम्हें देखना पड़ेगा कि तुम किस जगह पे वीक हो रहे हो, कौन सा ऐसा सब्जेक्ट है जहां पर तुम्हें कमजोरी फील हो रही है कि मुझसे पावर प्लांट में थोड़ा सा क्वेश्चन नहीं बनते, या फिर मैं न्यूमेरिकल में वीक हूँ, या फिर मुझे डेरिवेशन याद नहीं होते, या फिर कॉन्सेप्ट तो बनते हैं लेकिन मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ। कुछ भी ऐसी चीज़ें जो आप लोगों को लग रही हों, उन सारी चीज़ों को पेपर में नोट डाउन करो और उस पेपर में नोट डाउन करने से पहले सबसे ऊपर लिख लेना that 2023 will be your selection year. ये चीज़ अपने आप को बताना, डिक्लेयर कर देना और खुद से बोलते रहना कि तुम्हारे अंदर अभी भी जान बाकी है। रख हौसला, वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास समंदर भी आएगा, थक कर ना बैठे मंजिल के मुसाफिर, क्योंकि मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। और बिल्कुल सही बात है, अगर भरोसा है तो कर ले जाओगे, तो अपने ऊपर से भरोसा मत टूटने देना। और जिस दिन तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा तो जो अभी नेगेटिव हुए हैं वो फिर से पॉजिटिव हो जाएंगे। तो लोगों की परवाह करना तो छोड़ दो, सिर्फ अपने बारे में सोचो। हाँ, तुम्हें तैयारी करनी है, तैयारी करने के लिए तुम्हारे पास हर एक चीज़ है। कोई ऐसा स्टूडेंट है जो सेल्फ स्टडी कर रहा है तो उस सेल्फ स्टडी में भी सोचो कि तुमने क्या क्या कमियाँ कर दी हैं। कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसने कहीं आ, किसी ऑर्गेनाइजेशन से, अड्डा 247 हो या फिर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो जहाँ से बैचेस लिए हुए हैं, जहाँ से तैयारी कर रहे हो, तो देखो किस तैयारी में किस जगह पे तुमसे चूक हो रही है। क्या फैकल्टी मेंटर्स के साइड से कोई चूक हो रही है, या फिर तुम्हारे साइड से कुछ कमी रह जा रही है, या फिर दोनों के साइड से कुछ कमी रह जा रही है। अपनी बेस्ट चीज़ें समझो, टेस्ट सीरीज दो, बहुत सारे क्वेश्चंस लगाओ, अलग अलग डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चंस लगाओ और अपने आप को एक बेहतर से और बेहतर बनने के लिए अपने आप को तैयार कर लो, क्योंकि तैयारी जब बेहतर होगी ना तभी सिलेक्शन होगा। और एक चीज़ और बता दूं, कंफर्ट जोन में रह करके तैयारी नहीं होती, तो मैं अपने कंफर्ट जोन से आगे आना पड़ेगा, अपनी नींद से लड़ना पड़ेगा, अपने जो बहुत ही करीबी लोग हैं, जैसे हम पर्सनल लोग बोलते हैं, उनसे लड़ना पड़ेगा, अपने आ, क्या बोलते हैं सुख सुविधाओं से लड़ना पड़ेगा। जी हाँ, लड़ना पड़ता है। नींद आ रही है तो दिमाग को बोलो नींद आ रही है आने दो, मैं तो पढ़ाई करके रहूँगा, मुझे ये टॉपिक कंप्लीट करना है तो वो मैं करके रहूँगा। डेली का शेड्यूल बनाओ, डेली मैंने इतना पढ़ना है, ये करना है, वो करना है, और रात को देखो कि मैंने क्या क्या चीज़ें पढ़ी हैं। साथ में अगर तुम्हें कभी भी लगता है कि तुम्हें किसी भी बैच में जाना है या फिर कुछ भी करना है, उसके लिए तुम्हारे पास बैचेस भी हैं। engineers adda तुम्हें सब प्रोवाइड करता है, बशर्ते तुम्हारी मेहनत, तुम्हारी चीज़ें सबसे बेस्ट होनी चाहिए। और जब तुम ये सारी चीज़ें कर लोगे तो कोई नहीं होगा तुम्हें रोकने वाला, ना होगा कोई तुम्हें डिमोटिवेट करने वाला, ना होगा कोई तुम्हें नीचे खींचने वाला, क्योंकि तुम उनकी पहुंच से बहुत ऊपर हो चुके होगे। और बस वही करना है हमें। तो गाइज आप सभी लोगों को अब थोड़ा सा बैचेस के बारे में भी बता देता हूं। अगर आप लोग बैचेस वगैरह देखना चाहते हैं तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को महापैक के बारे में बता देता हूं, और साथ में आप लोगों को बता दूं कि जब भी कभी हम लोग बैच में जाते हैं या फिर पेड बैच में जाते हैं तो पेड बैच का कोई ये मतलब नहीं है कि नहीं भाई पैसे दे करके दे रहे हैं तो पेड पेड बैच का मतलब है तभी फैकल्टी पढ़ाई है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
पेड बैच के जो कुछ फायदे हैं वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ, खासकर महापैक और बाकी जितने भी बैचेज हैं उनके। सबसे पहली चीज़ ये है कि आप लोगों को डेली का शेड्यूल मिल जाता है। आप लोगों को पता होता है कि कभी भी अगर आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, कुछ भी है, या फिर आपका पढ़ाई का मन नहीं है तो आप बना सकते हो। सेल्फ स्टडी जब हम करते हैं और घर में कोई मेहमान आ जाए या फिर मम्मी को कभी दूध या फिर सब्जी मंगवानी हो या फिर आटा चक्की से आटा लेके आके आना हो, कुछ भी हो, आपको बुलाया जाता है, है ना। कुछ भी हो, जितनी भी हमारी लेडीज सूरमाज हैं उनके लिए भी क्या होता है, घर में है कोई गेस्ट आ रहे हैं, चलो खा, खाने में हाथ बटा दो, ये कर दो, वो कर दो, सब कुछ होती है। लेकिन जब तुम किसी भी बैचेस में इनरोल होते हो, फैमिली वालों को भी लगता है भैया इसमें पैसे लगाए हैं और वो तैयारी कर रहा है या कर रही है, तो उसको पढ़ाई करने देते हैं। जिस समय उनको सब्जी मंगवानी होगी, लगेगा कि यार पहले दो घंटे इसको पढ़ लेने देते हैं, उसके बाद हम इसको आगे भेजेंगे, है ना। तो उनके दिमाग में भी आ जाता है, तो एक डेली शेड्यूल बन जाता है जिसका उनको फायदा मिलता है, तुमको फायदा मिलता है बेसिकली अगर मैं बोलूँ। दूसरी चीज़ क्या होती है, तुम्हारे डाउट्स। जब हम सेल्फ स्टडी करते हैं तो हमारे पास डाउट्स को क्लियर करने की सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ें होती हैं। पहली चीज़ क्या होती है, हमारी नोट्स या बुक्स, जिसमें हम लोग सर्च करते हैं, जिसमें बहुत सारा टाइम लगता है। मैं हमेशा कहता हूँ प्रिपरेशन टाइम पे किताबों पे तो भरोसा नहीं करना चाहिए क्योंकि बहुत सारा टाइम ले लेती हैं। दूसरी चीज़ क्या है, गूगल। जब भी कभी हम लोग जाते हैं तो हमारे पास सिर्फ एक चीज़ होती है, गूगल। और जब भी गूगल में हम लोग देखते हैं तो गूगल में भी आज की डेट में अगर मैं बोलूँ तो थर्टी टू फोर्टी परसेंट ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि गलत दिए हुए हैं। बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन से गलत दिए हैं, आप लोगों को पता होगा क्योंकि आप लोग मेंस लेवल तक पहुंच चुके हो। और जो नहीं पहुंचा उसको भी पता है कि सर जी ने काफी सारे क्वेश्चंस ऐसे कराए हैं जहां पर लॉजिक दिया है कि गूगल में जो आंसर दिया हुआ है वो गलत है। तो अब तुम्हें ये चीज चूज करनी पड़ेगी कि तुम्हारे मेंटर्स तुम्हारे साथ हैं, राइट। तो अब सबसे पहली चीज कि जब भी तुम्हें डाउट क्लियर करना होता है, महापैक में क्या होता है, महापैक में एक पर्सनल ग्रुप होता है। पर्सनल ग्रुप में क्या हो जाता है मेरे लाल, पर्सनल ग्रुप में आप लोगों को क्या मिलता है, वो सारे एस्पिरेंट्स मिल जाते हैं जो आप लोगों के साथ तैयारी कर रहे हैं। तो जो आप लोगों के साथ तैयारी कर रहे हैं, 500, 700, 1000 जितने भी एस्पिरेंट्स हैं वो सारे के सारे उसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उसी ग्रुप में आप होते हो, तो आपको पता होता है कि मैं इत, इतने सारे एस्पिरेंट्स में कहां पर लीड कर रहा हूं या फिर कहां पर स्टैंड कर रहा हूं। पहली चीज। दूसरी चीज बताता हूं, अगर कभी आपको डाउट आया, कुछ भी डाउट आया, तो आप लोगों को पता है कि भाई मैं गूगल में सर्च कर रहा हूं, नहीं मिल रहा, रात के 3 बजे आप पढ़ाई कर रहे हो और आपको कोई डाउट आया, क्या करोगे? उस ग्रुप में जाओ, जाकर के मैसेज कर दो, अपना डाउट डाल दो। वहां पर जितने भी स्टूडेंट हैं जो रात को 3 बजे तुम्हारे साथ तैयारी कर रहे होंगे वो भी जग रहे होंगे और वो वहां पर रिप्लाई देते हैं। सारी चीजें ऐसी होती हैं जहां पर आप लोगों को लगता है कि मैं डे टू डे लाइफ के साथ तैयारी कर रहा हूं। साथ में आपके मेंटोर्स होते हैं। जब आपको लगता है कि गूगल में मुझे सही आंसर नहीं मिल रहा, मेरे दोस्तों से मुझे सही आंसर्स नहीं मिल रहा, फिर उसके बाद आप क्या करते हैं, आप अपने मेंटोर्स के पास जाते हैं और वो आप लोगों को सही सजेशन देते हैं। और फिर इसके साथ एक चीज़ और होती है कि जब भी कभी क्लासेस वगैरह होती हैं, आप लोगों को कोई टॉपिक वीक है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मैं ले लेता हूँ आर ए सी, आरएसी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप वीक हैं और आपको लग रहा है कि यार मुझे इसको वापस से रिवाइज करना है, कल संडे आ रहा है, संडे को मैं प्रॉपर अच्छे से रिवाइज कर लेता हूं। तो आपके पास जब महापैक होता है पूरे के पूरे सारे रिकॉर्डेड सेशंस भी उसमें मिल जाते हैं, along with that live sessions भी मिल जाते हैं। रिकॉर्डेड देखने का मन है रिकॉर्डेड देख लो, लाइव देखने का मन है लाइव देख लो, तो सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। साथ में आप लोगों के लिए क्या हो जाता है, साथ में आप लोगों को टेस्ट सीरीज वगैरह मिलती है जिसमें आप टेस्ट सीरीज वगैरह देते हैं। तो जब आप तैयारी करते हो तो आपके पास एक फुल फ्लेज कॉन्टेंट होना चाहिए, बेस्ट कॉन्टेंट होना चाहिए, जिससे आप तैयारी करो तो आप लोगों को फील आए कि हाँ जी हम तो तैयारी कर रहे हैं, बढ़िया तैयारी कर रहे हैं। और जब तुम्हारे अंदर से ये चीज़ आती है ना कि मैं बढ़िया तैयारी कर रहा हूँ, और जब तुम मेंस तक पहुंच चुके हो तो तुम्हें लगता है कि मुझे और बढ़िया तैयारी करनी है और उसके लिए तुम और ज़्यादा मेहनत करते हो। और जब वो जो मेहनत होती है ना उसके साथ अगर तुम्हारे मेंटर्स की मेहनत भी जुड़ जाती है तो बहुत अच्छा हो जाता है। गाइज एक सिंपल सा फंडा है, मान लो ये ग्राउंड है, मान लो ये ग्राउंड है और यहां पर है आप लोगों का गेट, लेकिन आपको पता नहीं है कि गेट कहां है। तो हो सकता है आप यहां जाओगे, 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 राइट। हो सकता है आप यहां पर भी चले जाओ, लेकिन यहां तक जाने की जो प्रोबेबिलिटी है वो बहुत कम हो जाती है जब हम सेल्फ स्टडी पे रहते हैं। लेकिन अगर आप लोग अपने मेंटर्स के साथ हैं तो मेंटर्स बोलेंगे बेटा बिल्कुल लेफ्ट हैंड पे बिल्कुल सीधा जाओ और आपको आपका रास्ता मिल जाएगा, और आप इस तरीके से जाते हो तो आपका टाइम सेव होता है। हर बार आपको फेलियर नहीं देखना पड़ता कि यहाँ पर देखे अरे यार दीवार है यहाँ पे तो गेट ही नहीं है, यहाँ गए अरे यार दीवार है गेट ही नहीं, यहाँ गए दीवार है गेट ही नहीं। आपको पता आपके मेंटर्स बता रहे होंगे कि आपको यहाँ जाना है। आप जिम जाते हो, जिम में भी ट्रेनर्स होते हैं ना, भले ही आप लोगों ने कितने भी सालों की ट्रेनिंग करी हो, लेकिन जब आप जिम जाओगे तो आपको सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है, वो ट्रेनर आपको सपोर्ट देते हैं। कई बार ऐसा होता है आसपास के लोग भी बता रहे होते हैं, ट्रेनर्स भी बता रहे होते हैं, और जब आप किसी एक लेवल पे पहुंच जाते हो तो आप भी दूसरों को सजेस्ट कर रहे होते हो जो फ्रेशर्स होते हैं। और इसी तरीके से एक बॉन्ड बनता हुआ चला जाता है जहां पर आप भी उठते हो, आपके साथ वाले भी उठते हो और साथ में सिलेक्शन लेते हैं। ये सारे कुछ फायदे होते हैं जो मैंने आप लोगों को बताए पेड बैच के। तो इसको कभी इस तरीके से मत लेना कि नहीं सर ने पेड बैच लेने के लिए बोला ना, मैं बिल्कुल नहीं बोलता कि तुम्हें पेड बैच लेना है, बस मैं तुम्हें फ़ायदे बता देता हूँ, तुम लोगों को सेल्फ स्टडी के फ़ायदे, पेड बैच के फ़ायदे, हर एक चीज़ के फ़ायदे बता देता हूँ। तुम लोग सातवीं आठवीं में नहीं हो कि मैं बोलूँगा बेटा खड़े हो जाओ तो खड़े हो जाओगे, बैठ जाओगे तो बैठ जाओगे, राइट। तुम लोगों के पास तुम्हारा दिमाग है, तुम्हें पता है तुम्हें क्या करना है। बस मैं तुम्हें अच्छा और बुरा बता सकता हूँ कि इस चीज़ से तुम्हें यह फ़ायदा हो सकता है। अब तुम्हें देखना है कि तुम्हें अपना फ़ायदा करवाना है कि नहीं करवाना है, बस इतनी सी बात होती है और कुछ भी नहीं। इन सभी चीज़ों के लिए आप लोगों के जितने भी एग्जाम होते हैं उन सभी एग्जाम्स के लिए आप लोगों के पास क्या है, यहाँ पर आप लोगों के बैचेस हैं, चाहे वो सिविल हो, मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल हो। अब जैसे कि जेएसएससी का बैच है, बिल्कुल foundation batch paper one paper two को लेकर के, जहां पर आप लोगों को देखना है कि भाई मुझे सिलेक्शन लेना है और सिलेक्शन लेने के लिए मेरे पास क्या होना चाहिए, एक बैच होना चाहिए जहां पर मैं जनरल इंजीनियरिंग भी पढ़ सकूँ, जहां पर मैं अपने कोर सब्जेक्ट को भी पढ़ सकूँ। तो तुम लोगों के लिए बैचेस बनाए गए हैं, चाहे वो सिविल हो, मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल हो, तीनों में देख सकते हो। अलॉन्ग विद that अगर तुम लोगों को ऐसा लग रहा है कि आ, मुझे एक ऐसा बैच चाहिए जहां पर मुझे सब कुछ मिल जाए, then it is Mahapack.
सिविल का भी आता है, मैकेनिकल का भी आता है, इलेक्ट्रिकल का भी आता है। किसी भी महापैक में एनरोल कर सकते हो। अड्डा 247 स्टोर पे जाना, AE JE सेक्शन पे आपको मैकेनिकल का महापैक मिल जाता है। वहाँ पर मैक्सिमम डिस्काउंट तो चल ही रहा है, लेकिन और ज़्यादा डिस्काउंट चाहिए तो कोड यूज़ कर लेना Y one double six. Y one double six का कोड यूज़ करोगे तो इससे तुम लोगों को मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। और गाइज जब तुम लोग खुद को इनरोल करोगे उसके बाद आप लोगों को ग्रुप का एक्सेस मिल जाता है। वो ग्रुप सिर्फ और सिर्फ प्राइवेट ग्रुप है, मतलब that is only for paid student, तो ग्रुप का एक्सेस मिल जाता है। अलॉन्ग विद दैट आपको सारी पीडीएफ, सारे कंटेंट मिल जाते हैं, तो तैयारी करना ईजी हो जाता है। तो इसी तरीके से तैयारी करो, कोई भी प्रॉब्लम आती है तुम्हारे मेंटर्स तुम्हारे साथी तुम्हारे साथ हैं जो साथ में प्रिपरेशन कर रहे हैं, और उसकी मदद से तुम लोग अपना सिलेक्शन ज़रूर कर सकते हो। तो ये मत सोचो कि कुछ नहीं बाकी है, पिक्चर अभी बाकी है और उस पिक्चर के तुम हीरो हो और हीरो ही रहोगे। इस चीज़ को जितना जल्दी मान लोगे, जितना जल्दी अपना लोगे, उतना अच्छा रहेगा। तो चलो गाइज, आई होप आप लोगों को सेशन अच्छा लगा होगा। अगर थोड़ा सा भी मोटिवेट हुए हो तो सेशन के एंड में जो कमेंट बॉक्स है उसमें गुलाबी दिल ज़रूर छोड़ देना। मिलेंगे फिर अपन नेक्स्ट सेशन में, और साथ में मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बैचेस में आएंगे और अपने आप को बेहतर से और बेहतर बनाएंगे। तो चलो गाइज, मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय।